प्रश्ण बे भोतिक फिर्फार और राशानिक फिर्फार वच्चे नो तफावत भोतिक फिर्फार जे फिर्फार दरम्यान मात्र पदातने भोतिक अवस्था बढलाती होई ते फिर्फार ने भोतिक फिर्फार कहे जे भोतिक अवस्था बढलाती होई अथ्वा, वायु मा रूपांतर थाए, वायु मा रूपांतर थाए तो ए भोतिक अवस्तामा फिर्फार थेयो एटले तेने भोतिक फिर्फार कहे छे परंतु रासाणिक फिरफार जे फिरफार दरंब्यान पदार्थनू रासाणिक बंधारन बढ़लातु होई ते फिरफार ने रासाणिक फिरफार कहे छे रासाणिक बंधारन बढ़ला आतु होई रासाणिक बंधारन जो बढ़लाई जय तो तेने रासाणिक फिरफार क्या है उदारन तरीके दूध माथी जारे दही बने ज त्यारे ये दही नू बंधारन जो लगुए दूध करता तेथी ते रासाणिक फिर्फार केवा पहतिक फिर्फार मा पदार्थना बहतिक गुनदर्म मा फिर्फार जाए गन होय तो गन ना गुनदर्म होय प्रवाही वे तो प्रवाही ना गुनदर्म होय रसायन होय वायू मा होय तो वायू ना गुनदर्म होय परन्तु रासाइनिक फेरफार मा पदाथना पहुति गुन्दर्मा पन फेरफार थाए अने रासाइनिक गुन्दर्मा मा पन फेरफार थाए छे रासाइन नो गुन्दर्मा बटलाई जाए छे भौतिक फेरफार काई में नथी बरफ पिगली ने प्रवाही बने लोवे ने प्रवाही ने गरम बरता वराल बने तो फरीथी ये वराल ने ठंडू पाडी ने प्रवाही करी शकाई ने प्रवाही ने ठंडू पाडी ने आपडे बरफ बनाई शकाई छे जारे रासानिक फिरफार काई में ची एक वार दूध माथी दही बार रुपा अंतर थाई गिए तो ए दही माथी फरी थी आपड़े दूध बनाय शक्ता न थी बहुतिक फिरफार माँ साधी भहुतिक क्रिया थी अथ्वा प्रक्रिया उल्टावी ने पाछो मेलवी शक्ये जहमके H2O S एकले सॉलिड आ बरप छे जेने गर्मी आपता H2O L एकले लिक्वीड पाणी बने जेने हजु गर्मी आपता H2O G जी एकले गेस वराल बने पने जे H2O G गेस वराल ने ठंडा करता H2O L एकले पाणी बन छे अने ज पाणी ने ठंडू पाड़ता H2O S सॉलिड एकले के बरप बनी जे चुनानो पत्थर CACO3 कल्शम कार्बोनेड आ चुनाना पत्थर ने गर्म करता CACO कल्शम उक्साड अने माथे वाईवुत पन थ से CO2 कार्बन डायोक्सेन हावे आ बन्य ने भेगा करीने फरी थी आप अधात पाचों मेड़ी शकातों न थी